नमस्ते बच्चों, BK PRAVIN DESALE चैनल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम मैं हिमालय बोल रहा हूँ इस निबंध का अध्ययन करेंगे। मैं हिमालय हूँ, संसार भर के पर्वतों का राजा मैं ही हूँ। पृथ्वी के उद्भव के साथ ही मेरी उत्पत्ति हुई और सृष्टि के अंत के साथ ही मेरा अस्तित्व समाप्त होगा। मेरे ही आश्रय में सभ्यताओं ने जन्म लिया। पुराणों वर्णित देवाधिदेव महादेव का निवास स्थान कैलाश पर्वत मेरा ही महत्वपूर्ण अंग है। युगों युगों से योगी, तपस्वी, ऋषि मुनि मेरी ही कदराओं में व चोटियों पर तप व साधना में लीन रहे हैं। मेरे अचल में स्थित केदारनाथ, बद्रीनाथ व अमरनाथ आदि तीर्थस्थल न केवल भारत में अपितु संपूर्ण विश्व में अपने धार्मिक महत्व के कारण प्रसिद्ध है। संसार भर से पर्वतारोही पर्वतारोहण के लिए मेरी ही पर्वत श्रृंखलाओं का चुनाव करते हैं। संसार के कुछ गिने चुने पर्वतारोही मेरी सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट के शिखर बिंदु तक सफल पर्वतारोहण कर सके हैं। परिवार व मित्रों के साथ मिलकर बर्फ में खेले जाने वाले खेल जैसे आइस स्केटिंग, स्कीइंग व आइस हॉकी आदि खेल खेलकर लोग मनोरंजन तथा जीवन का आनंद उठाने में कोई कसर नहीं छोड़ते। मैं शांति और आनंद का स्थल हूँ। मैं ही पूर्वी तथा दक्षिणी आर्द्र मानसूनी हवाओं को रोककर भारत के उत्तरी राज्यों में वर्षा करवाता हूँ। मुझसे ही निकलने वाली गंगा, यमुना जैसी पवित्र नदियाँ हर मौसम में लोगों की प्यास बुझाती रहती है। मुझ पर औषधीय वनों का भंडार है, जिससे असाध्य रोगी भी स्वस्थ हो जाता है।
आज की 21वीं सदी के बुद्धिमान मनुष्य से अब मुझे डर लगने लगा है। अपने स्वार्थ के कारण मानव मेरे विस्तार को नित प्रति संकुचित करता जा रहा है। कभी व्यापार व्यवसाय की दृष्टि से तो कभी पर्यटन को बढ़ावा देने के नाम पर मेरी प्राकृतिक संपदा व सौंदर्य को क्षति पहुंचाई जा रही है। यदि समय रहते न चेता गया तो आने वाले समय में मैं ही नहीं रहूँगा और इसका खामियाजा संपूर्ण जीवों को भुगतना पड़ेगा।